हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे important books and authors को। जितने भी बुक्स 2021 में लिखे गए उन सभी को ऑथर्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। एंड यहाँ पर हम लगभग top 85 books and authors को कवर करेंगे। ये वीडियो जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो Books and authors से रिलेटेड एक प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिए। यहाँ पर सिर्फ मैं उन्हीं बुक को कवर कराऊंगा जो किसी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के द्वारा लिखा गया है। तो चलिए लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले आप एक सवाल का उत्तर दे दीजिए। आपके लिए एक प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि एन एरा ऑफ डार्कनेस जो बुक है उसके ऑथर कौन है। ये पुस्तक बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। आपके ऑप्शन है Douglas Stuart, Barack Obama, David Diop या फिर शशि थरूर। तो ये इसका जो है आपको उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। आगे मैं आपको इंपॉर्टेंट बुक्स कवर कराता हूँ। पहले तो आपको दो बुक जरूर याद रखने हैं एंड उनके लेखक का नाम, जिन्हें इस बार बुकर प्राइज 2021 मिल चुका है, एंड एक है इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021। तो दोनों इंपॉर्टेंट है। चलो पहले देख लेते हैं बुकर प्राइज 2021 किसे मिला है। तो यह मिला है डायमंड गैलगट को। एंड डायमंड गैलगट को मिला है द प्रॉमिस नोवेल के लिए। एंड डायमंड गैलगट किस देश से हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, यह साउथ अफ्रीका से हैं। तो याद रखिए, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ये सारे। अगला पुस्तक देखो जिसे मिला है 2021 इंटरनेशनल बुकर प्राइज, तो किसे मिला है? यह मिला है डेविड डियोप को। एंड डेविड डियोप की जो पुस्तक है या फिर नोवेल जिसे आप बोल सकते हो, उसका नाम है at night all blood is back black. तो इसके लिए डेविड डियोप को 2021 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला है। एंड डेविड डियोप किस देश से हैं? यह फ्रांस से हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। आगे देख लो, जो हाल ही में कुछ पुस्तकें लॉन्च हुई हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, सिर्फ उनको मैं सिलेक्ट करके लाया हूँ। तो एक देखो पुस्तक लिखा है बांकी मून ने। बांकी मून आपको पता है फॉर्मर जो यूनाइटेड नेशन है उसके महासचिव रह चुके हैं। तो ये कहाँ के हैं? दक्षिण कोरिया के। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। इनके पुस्तक का नाम है resolved uniting nations in a divided world. यह पुस्तक किसने लिखी है? बांकी मून ने लिखी है, याद रखना। अगला पुस्तक है India versus UK the story of an unprecedented diplomatic win. इस पुस्तक को लिखा है सैयद अकबरुद्दीन ने। सैयद अकबरुद्दीन देखो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी इसलिए है क्योंकि यह सर्व कर चुके हैं, इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं यह यूनाइटेड नेशन में 2016 से 2020 तक। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सैयद अकबरुद्दीन की पुस्तक है ये, जरूर याद रखिए, इंडिया वर्सेस यूके। अगला पुस्तक देखो एक है शटलर्स फ्लिक। शटलर किसे बोलते हैं? जो बैडमिंटन खिलाड़ी होते हैं ना उन्हें। Shuttler's flick making every match count, यह ऑटोबायोग्राफी है पुलेला गोपीचंद का। याद रखना पुलेला गोपीचंद का नाम आपने जरूर सुना होगा, बैडमिंटन के मशहूर खिलाड़ी हैं, काफ़ी फेमस खिलाड़ी हैं ये। एंड इनका साथ दिया इस पुस्तक को लिखने में प्रिया कुमार ने। तो दोनों का नाम याद रखिए। वैसे आपसे पूछा जा सकता है कि शटलर्स फ्लिक जो है किसकी ऑटोबायोग्राफी है, आपको चार नाम दे दिए जाएंगे, वहां पर आपको पुलेला गोपीचंद को टिक करना होगा। अगला पुस्तक है लाल सलाम, एक नॉवेल है ये, इसे लिखा है स्मृति ईरानी ने। स्मृति ईरानी का नाम आप जरूर सुन रहे होंगे, या करंट में हमारी मिनिस्टर हैं वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की, तो इनका नाम भी याद रखना है एंड इनके पुस्तक का नाम भी याद रखना है, लाल सलाम, जरूर याद रखिए। At home in the universe या ऑटोबायोग्राफी है बाल कृष्ण मधुर की, ये भी याद रख सकते हैं। अगली पुस्तक देखो अभिजीत बनर्जी की है, जिन्हें 2019 में इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है, जरूर याद रखिए इनका नाम अभिजीत बनर्जी। एंड इनकी पुस्तक का नाम भी आपको याद रखना है, इनकी पुस्तक का नाम है cooking to save your life. चलो आगे देखते हैं। अगला यहाँ पे पुस्तक है देखो कमला हैरिस के ऊपर। कमला हैरिस आप सभी को पता होगा, यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका की पहली महिला क्या बनी है, ये वाइस प्रेसिडेंट बनी है, तो इनका नाम जरूर याद रखिए, इनसे रिलेटेड पुस्तक है कमला हैरिस फेनोमिनल वुमेन, यह किताब लिखा है चिदानंद राजघट्टा ने, तो याद रख सकते हैं। अगली पुस्तक है अयोध्या के ऊपर, sunrise over Ayodhya nationhood in our times. इस पुस्तक को लिखा है सलमान खुर्शीद। सलमान खुर्शीद की भी पुस्तकें जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एंड एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो जरूर याद रखें। अगली पुस्तक है वी एस श्रीनिवासन की, इन्होंने लिखा है पुस्तक the origin story of India's states, तो याद रख सकते हैं आप। अगले इसके बाद है actually I met them a memoir, यह पुस्तक है गुलजार साहब की, तो इनका भी नाम याद रख सकते हैं, इनके पुस्तक का भी नाम इंपॉर्टेंट है। अगला पुस्तक इंदिरा नूई, आप सभी को पता होगा फॉर्मर सीईओ रह चुकी हैं यह पेप्सिको की, तो इनकी पुस्तकें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पुस्तक का नाम क्या है, the secrets to balancing work and family life, किसने लिखा है यह पुस्तक को, इंदिरा नूई ने। चलो अब आगे देखते हैं। आगे आपको मैं चार पांच प्रश्न करा देता हूं ताकि आपको पता चल जाए कि पुस्तक से रिलेटेड किस तरह के प्रश्न आते हैं। एंड इसके बाद जो है लगभग पचास साठ पुस्तकों में पुस्तकों को और कवर कराऊंगा। पहला तो देखो सनराइज ओवर अयोध्या, यहाँ पर आपको ऑथर का नाम पूछा जा रहा है कि इसके इस पुस्तक के ऑथर कौन है। तो अभी मैंने आपको बताया है इससे पहले स्लाइड में कि यह सलमान खुर्शीद की पुस्तक है, तो यहाँ ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगली यहाँ पे पुस्तक है, फिर से ऑथर का नाम पूछा जा रहा है। पुस्तक का नाम है आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन। इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को लिखा है अरुंधति रॉय ने। अरुंधति रॉय काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रख सकते हैं। एंड इनकी एक पुस्तक जो है बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है, the God of a small things. The God of a small things Arundhati Roy की पुस्तक है एंड ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर याद रखिए, बहुत बार पूछा जाता है ये। अगला पुस्तक यहाँ पे है who is the author of the book changing India. Changing India पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका नाम है मनमोहन सिंह। आप सभी को पता होगा हमारे नरेंद्र मोदी जी से पहले हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, तो इन्हीं के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है चेंजिंग इंडिया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पी चिदम्बरम आपको पता होगा, ये हमारे इससे जो वित्त मंत्री भी रह चुके हैं पी चिदम्बरम। तो पी चिदम्बरम बीच में काफ़ी ज़्यादा न्यूज में भी थे। इनकी पुस्तक का नाम है undaunted saving the idea of India, याद रख सकते हैं। रंजन गोगोई जो हमारे फॉर्मर चीफ जस्टिस रह चुके हैं भारत के। इनके पुस्तक का नाम है कोर्ट्स ऑफ इंडिया, तो जरूर याद रखिए रंजन गोगोई के द्वारा लिखा गया है ये। आगे देखो, अगला यहाँ पे पूछा जा रहा है, देखो इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है, आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि इनमें से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की कौन सी पुस्तक नहीं है। यहाँ पे वैसे किसी भी लेखक का नाम हो सकता है, मैंने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का रखा है नाम। तो बताइए इनमें से कौन सी पुस्तक है जिसे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने नहीं लिखा है। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा option D, annihilation of caste. इस पुस्तक को लिखा है बी आर अंबेडकर ने। एंड बाकी जो भी पुस्तकें यहाँ पे ऑप्शन में दिख रही है, my journey, wings of fire, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में, एंड इग्नाइटेड माइंड्स, ये तीनों पुस्तकें लिखी हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने। एंड जो चौथी पुस्तक है एनहिलेशन ऑफ कास्ट, इसे लिखा है बी आर अंबेडकर ने। अगली पुस्तक यहाँ पे देखो है जो हमारे करेंट में फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी एस जयशंकर जी की, इनके पुस्तक का नाम है the India way strategies of an uncertain world. यहाँ पे आपको ऑथर का नाम पूछा जा रहा है, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, वो है ऑप्शन बी एस जयशंकर की यह पुस्तक है, तो जरूर याद रखिए। आगे देखो यहाँ पे बारी बारी से हम कवर कर लेंगे जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी उनकी किताबों को। Manohar Parrikar off the record, यह पुस्तक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार पूछा गया है। इसके लेखक है वमन सुभा प्रभु, इनके लेखक का नाम बहुत बार पूछा गया है, Manohar Parrikar off the record, जरूर याद रखिए। एंड अगली पुस्तक है Manohar Parrikar brilliant mind simple life, इस पुस्तक को लिखा है नितिन अनंत गोखले ने। एंड आप सभी को पता होगा मनोहर पर्रिकर पूर्व में गोवा के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। एंड मनोहर पर्रिकर जो है यह फर्स्ट आईआईटीएन थे जो किसी भी राज्य के चीफ मिनिस्टर बने थे, तो ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रख सकते हो। आगे यहाँ पे देखो इनकी पुस्तक बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, रस्किन बॉन्ड की, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है ये। रस्किन बॉन्ड को देखो पद्मश्री से 1999 में सम्मानित किया जा चुका है, पद्म भूषण भी मिल चुका है इन्हें 2014 में, तो याद रखिए। इनके पुस्तकों को देखें तो the room on the roof यह इनका फर्स्ट नोबल था, द ब्लू अम्ब्रेला ये इन्हीं की पुस्तक है, दिल्ली अब दूर नहीं है, our trees still grow in Dehra जिनके लिए इन्हें 1992 में साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था। ये सारे इंपॉर्टेंट बुक्स हैं इनके, जरूर याद रखिए। एंड लेटेस्ट में इनकी दो किताबें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आई हैं, how to be a writer ये 2020 में इनकी पुस्तक आई थी, all time favourites for children यह पुस्तक 2021 में आई है। तो रस्किन बॉन्ड की सारी पुस्तकें इंपॉर्टेंट है, याद रख सकते हैं। आगे देखो यहाँ पर पुस्तक है नेहरू तिब्बत एंड चाइना, इसे लिखा अवतार सिंह भसीन ने, याद रखिए। यह पुस्तक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The little book of encouragement, यह पुस्तक बहुत बार अभी तक पूछा जा चुका है, आपको एग्जाम में भी पूछा जाएगा। The little book of encouragement को लिखा है दलाई लामा ने। आप सभी को पता होगा तिब्बत में जो, तिब्बत के जो प्रमुख होते हैं उनको दलाई लामा की पोस्ट दी जाती है, तो यह तिब्बत के चौदहवें दलाई लामा हैं, याद रखिए। इनका जो रियल नेम है वो है तेंजिन ग्यात्सो। वैसे आपको ऑप्शन में दलाई लामा ही मिलेगा, तो दलाई लामा टिक कर देना है। यहाँ पे देखो यह है the little book of encouragement, किसने लिखा है? दलाई लामा ने लिखा है। चलो आगे देखते हैं।
अगली पुस्तक है a dream of revolution, a biography of Jayaprakash Narayan. Biography देखो जो किसी व्यक्ति के बारे में दूसरे लोग लिखते हैं, जैसे मान लो आपके बारे में अगर मैं लिखूंगा तो वो बायोग्राफी होगी, एंड अगर आप अपने बारे में खुद से लिखेंगे तो वो ऑटोबायोग्राफी होती है, तो ये भी आपको ध्यान देना है। अ ड्रीम ऑफ रेवोल्यूशन को किसने लिखा है? बिमल प्रसाद एंड सुजाता प्रसाद ने। यह पुस्तक रिलेटेड है जयप्रकाश नारायण से, याद रखना। एंड इन्हें जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से भी जाना जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगली है अ र्यूड लाइफ द मेमोआ, यह पुस्तक लिखी है वीर सिंघवी ने। चलो आगे देखते हैं। अगला यहाँ पे देखो द कपिल शर्मा शो, अगर आप देखते हैं तो ये इंपॉर्टेंट बुक है आपके लिए। पुस्तक का नाम है द कपिल शर्मा स्टोरी, इसे लिखा है अजिताभ बोस ने, याद रख सकते हैं। अगली पुस्तक है मिशन डोमिनेशन अनफिनिश्ड क्वेस्ट, इस पुस्तक को लिखा है दो लोगों ने, बौरिया मजुमदार एंड कुशान सरकार ने। आगे देखो, ये देखो इस पेज में जितनी भी बुकें हैं ये सारे इंपॉर्टेंट है, कोई भी बुक आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। Accelerating India seven years of Modi government, इस पुस्तक को लिखा है के जे अल्फोंस ने, याद रखिए। अगला पुस्तक है द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, बहुत बार पूछा जा चुका है, जिसे लिखा है किसने? संजय बारू ने, जरूर याद रखिए। यहाँ पे शशि थरूर की एक और पुस्तक आ गई है, नाम क्या है? द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर, यह पुस्तक भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसने लिखा है? शशि थरूर ने। एंड एग्जाम वॉरियर्स आप सभी को पता होगा, एग्जाम वॉरियर जो किताब है उसको लिखा है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। आगे देखते हैं, अगला यहाँ पे बालाकोट एयर स्ट्राइक से रिलेटेड पुस्तक है, Balakot air strike how India avenged Pulwama, इस पुस्तक को लिखा है मनन भट्ट ने। अगली पुस्तक है Ram Rao the story of India's farm crisis, इस पुस्तक को लिखा है जयदीप हर्दिकर ने। ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं करा दे रहा हूँ आपको। इस पे देखो, ये जो इस पेज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ऑपरेशन खुकरी, इस पुस्तक को लिखा है major general Rajpal Punia and Mrs Damini Punia, तो जरूर याद रखिए इस पुस्तक को। अगला पुस्तक है by many a happy accident recollections of a life, इस पुस्तक को लिखा है हामिद अंसारी ने, जो हमारे देश के बारहवें वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं। जरूर याद रखिए, वेंकैया नायडू से पहले वाइस प्रेसिडेंट यही थे, जिनका नाम इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, dare I question reflections on contemporary challenges, यह पुस्तक भी हामिद अंसारी की ही है। तो ये दोनों पुस्तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर नाम आपको याद रखना है। आगे देखो, अगली पुस्तक भी यहाँ पे जो पेज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सारे जो हैं वो फॉर्मर आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, तो इनकी पुस्तकें इंपॉर्टेंट है। एंड एक तो यहाँ पे फॉर्मर इलेक्शन कमीशन रह, कमिश्नर रह चुके हैं अशोक लवासा, तो इनकी पुस्तक है an ordinary life portrait of an Indian generation, यह हमारे देश के फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं अशोक लवासा की पुस्तक है। द इंडिया स्टोरी, ये पुस्तक है बिमल जलान की, एंड बिमल जलान जो है बीसवें गवर्नर थे आरबीआई के, याद रखिए।
यह पुस्तक इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पूछा गया एग्जाम में। Overdraft saving the Indian saver, इस पुस्तक को लिखा है उर्जित पटेल ने। एंड उर्जित पटेल आप सभी को पता होगा शक्तिकांत दास से पहले भारत के चौबीसवें गवर्नर थे आरबीआई के, इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। एंड रघुराम राजन, ये भी फॉर्मर आरबीआई गवर्नर रह चुके हैं। इनके पुस्तक का नाम है I do what I do, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखो। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे देखो home in the world a memoir, यह पुस्तक लिखी है अमर्त्य सेन ने, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट है भारत के ये अमर्त्य सेन। ये एंड ये पुस्तक जो है यूपी पीसीएस के प्रीलिम्स एग्जाम में पूछा गया था। Home in the world a memoir पुस्तक अमर्त्य सेन के द्वारा लिखी गई है। ये पुस्तक जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। अगली पुस्तक है लैंग्वेजेस ऑफ ट्रूथ, इसको लिखा है सलमान रुश्दी ने। इसके बाद है ट्रिपल तलाक एग्जामिनिंग फेथ, इस पुस्तक को लिखा है सलमान खुर्शीद ने। चलो आगे देखते हैं। आगे यहाँ पर देख सकते हो the light of Asia, the light of Asia किसे हम जानते थे, जो भगवान बुद्ध थे उन्हें। The light of Asia the poem that defined the Buddha, इस पुस्तक को लिखा है जयराम रमेश ने। अगली पुस्तक पुस्तक है नाथुराम गोडसे के ऊपर, Nathuram Godse the true story of Gandhi's assassination, इस पुस्तक को लिखा है धवल कुलकर्णी ने। चलो आगे देखते हैं। अगली पुस्तक है यहाँ पे माई एक्सपेरिमेंट विथ साइलेंस, इसको लिखा है समीर सोनी ने। अगर आप टीवी भी देखते हो, टीवी में सीरियल है या फिर मूवी देखते हो तो इनको आपने जरूर देखा होगा समीर सोनी को। एंड इसके बाद है a stories I must tell an actor's emotional journey, इसको लिखा है कबीर बेदी ने। पुराने फिल्मों में काफ़ी ज़्यादा विलन का रोल करते थे ये, तो इनकी पुस्तक इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। आगे है माई लाइफ इन डिजाइन, इस पुस्तक को लिखा है शाहरुख खान की वाइफ गौरी खान ने। चलो आगे देखते हैं। अगली यहाँ पे देखो पुस्तक है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी से रिलेटेड एंड एक सारे पुस्तक इंपॉर्टेंट है। अनफिनिश्ड अ मेमोआ पुस्तक को लिखा है प्रियंका चोपड़ा ने, याद रख सकते हो। एंड बात करें I am no मसीहा, इसको लिखा है सोनू सूद ने, किसके साथ मिलकर, मिन्ना अय्यर के साथ मिलकर, ये भी इंपॉर्टेंट है। Your best day is today, यह पुस्तक पूछा गया है जिसे लिखा है अनुपम खेर ने। The big boss of little sorry the big boss of title love and unsuitable boy, ये दोनों पुस्तकें इंपॉर्टेंट है। दोनों पुस्तकों को लिखा है करण जौहर ने। एंड अनसूटेबल बॉय जो ये पूछा भी गया एग्जाम में, तो याद रखिए सभी को। आगे यहाँ पे देखो बाबा रामदेव से रिलेटेड पुस्तक है माई लाइफ माई मिशन, बाबा रामदेव की है ये पुस्तक, याद रख सकते हैं। एंड अनुपम खेर की एक और पुस्तक है lessons life taught me unknowingly, यह पुस्तक भी पूछा गया एग्जाम में, याद रखिए अनुपम खेर की है ये। अगली पुस्तक है एम वेंकैया नायडू के ऊपर लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग, इस पुस्तक को किसने लिखा है, हमारे देश के करंट में जो वाइस प्रेसिडेंट है एम वेंकैया नायडू ने, तो याद रख सकते हो। आगे देखो यहाँ पे जो भी क्रिकेटर्स हैं या फिर क्रिकेट से रिलेटेड जो भी पुस्तकें हैं वो मैंने कवर किया है। यहाँ पे देखो India 71 year test the journey to triumph in Australia, इसको लिखा है आर कौशिक ने। द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, इसको लिखा है रामचंद्र गुहा ने। अगली पुस्तक है star gazing the players in my life, इस पुस्तक को लिखा है रवि शास्त्री, जो अभी कुछ दिन पहले तक हमारे भारतीय क्रिकेट टीम के कोच थे, अभी तो राहुल द्रविड़ बन गए हैं, तो याद रखिए। एंड सुरेश रैना की पुस्तक जरूर याद रखिए, believe what life and cricket taught me, इस पुस्तक को लिखा है सुरेश रैना ने, तो जरूर याद रखिए। एंड सुरेश रैना से रिलेटेड है, ऑथर इस पुस्तक के कौन है, वो है भरत सुदर्शन। पुस्तक सुरेश रैना के ऊपर है एंड लिखा किसने है, भरत सुदर्शन ने, तो याद रखना। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है क्रिकेट के, जो भी क्रिकेटर्स रह चुके हैं हमारे भारत के, उनसे रिलेटेड या फिर किसी भी अदर कंट्री के जो क्रिकेटर हैं उन्होंने जो पुस्तक लिखी है वो है twenty two hundred eighty one and beyond, इस पुस्तक को लिखा है वी वी एस लक्ष्मण ने। माइंड मास्टर, इसको लिखा है चेस के जो महान खिलाड़ी हैं विश्वनाथन आनंद, उन्होंने लिखा है। The test of my life, इसको लिखा है युवराज सिंह ने। प्लेइंग इट माई वे, इस पुस्तक को लिखा है सचिन तेंदुलकर ने। नो स्पिन पुस्तक है ऑस्ट्रेलिया के जो स्पिन गेंदबाज हैं शेन वार्न, उनके ऊपर। इम्परफेक्ट ऑटोबायोग्राफी है संजय मांजरेकर की। And a century is not enough, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ये है सौरभ गांगुली की जो करेंट में बीसीसीआई के प्रेसिडेंट हैं। गेम चेंजर, इस पुस्तक को लिखा है शाहिद अफरीदी ने, जो पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा बड़े स्पिन गेंदबाज रह चुके हैं, ऑलराउंडर। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे तीन पुस्तकें जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो इंदिरा नूई की है my life in full work family and future, जो पेप्सिको की फॉर्मर सीईओ रह चुकी हैं, याद रखिए इनकी पुस्तक का नाम। आगे यहाँ पे देखो the make of Aadhaar world's largest identity platform, इस पुस्तक को लिखा है आर एस शर्मा ने, जिनका पूरा नाम है राम सेवक शर्मा, या पूर्व में ट्राई जो है ट्राई के चेयरमैन भी रह चुके हैं। आगे in pursuit of justice and autobiography, ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है, जस्टिस राजेंद्र सच्चर की, तो याद रख सकते हो। इंदिरा नूई की पुस्तक इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you for watching, thank you so much.